नमस्कार, मैं प्रज्ञा धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप के फाइनल में रविवार को भारत का सामना इंग्लैंड से होगा। इससे पहले भारत के स्टार एथलीट और Olympic gold medalist javelin thrower Neeraj Chopra भारतीय महिला क्रिकेट टीम के खिलाड़ी और स्टाफ से मुलाकात की। ऐसे में उन्होंने फाइनल जैसे अहम मुकाबले से पहले भारतीय टीम को सकारात्मक रहने के टिप्स दिए। बीसीसीआई ने इसकी तस्वीरें शेयर की हैं। पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी एक समारोह में तेजस्वी यादव से बिहार में शराब खुलवाने की पेशकश की थी। उन्होंने पर्यटकों के बहाने तेजस्वी को इशारा करते हुए कहा था कि आप मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को कहिए कि वो शराब खुलवा दे, लेकिन अब जब मीडिया ने उनसे इस पर सवाल किया तो वो इससे साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि मैंने यह नहीं कहा, मैंने कहा कि यहाँ विदेशी लोग आते हैं, उनके लिए अच्छे खाने पीने की बात कही है। विजय चौक पर रविवार को बीटिंग रिट्रीट के दौरान बैंडों की ओर से भारतीय शास्त्रीय संगीत आधारित मधुर धुन बजाई जाएगी। इसकी शुरुआत सामूहिक बैंड के अग्निवीर धुन से होगी। समारोह की अध्यक्षता राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू करेंगे। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी मौजूद रहेंगे। रक्षा मंत्रालय ने कहा है कि पहली बार नॉर्थ और साउथ ब्लॉक के पास विशेष थ्री प्रोजेक्शन से प्रस्तुति दी जाएगी। वहीं पैंतीस सौ ड्रोन से राष्ट्रीय आकृतियां बनाई जाएंगी। यह देश का सबसे बड़ा ड्रोन शो होगा। इस दौरान पूरी रायसीना हिल रोशनी में नहाई नजर आएंगी। आज औरंगाबाद में तीन दिवसीय देव महोत्सव का आगाज हो गया है, जिसका उद्घाटन सूबे के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने दीप प्रज्वलित कर किया। यह महोत्सव तीन दिन तक चलेगा। उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने अपने संबोधन में देव मंदिर को प्राचीन मंदिर बताते हुए लोगों से आपसी भाईचारा बनाए रखने की अपील की। उन्होंने उन्होंने संबोधन के दौरान महात्मा गांधी बुद्ध की विचारधारा को लोगों के समक्ष रखा और कहा कि लोगों को भूत और भविष्य का चिंतन छोड़ वर्तमान की स्थिति को संवारने की कोशिश करनी चाहिए। त्रिपुरा विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी कांग्रेस ने शनिवार को अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया। विधानसभा की 60 सीटों के लिए 16 फरवरी को होने वाले चुनाव में दोनों पार्टियां तैयार है। बीते दिन बीजेपी ने अपने स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी की। इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, पार्टी अध्यक्ष JP Nadda, Nitin Gadkari, film star Mithun Chakraborty, Manoj Tiwari, Hema Malini शामिल है। जहां भारतीय जनता पार्टी ने अड़तालीस और छह उम्मीदवारों की दो सूची जारी की, वहीं कांग्रेस ने सत्रह उम्मीदवारों की घोषणा की। बीजेपी के राज्यसभा सांसद विवेक ठाकुर शनिवार को मुजफ्फरपुर पहुंचे। इस दौरान भाजपा सांसद ने महागठबंधन सरकार और मुख्यमंत्री पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने महागठबंधन सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि आजाद भारत में राज्य की प्रजा के साथ ऐसा फ्रॉड नहीं हुआ था। बिहार एक ऐसा राज्य है जहां के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री जो नियुक्ति पत्र बांटते हैं, वह एक साल उन पहले नियुक्त लड़कों को फिर से पटना बुलाकर दोबारा नियुक्ति पत्र बांट रहे हैं। आगामी चारधाम यात्रा को लेकर सरकार की ओर से तैयारियां शुरू कर दी गई है। इसके तहत धर्मस्व एवं संस्कृति पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज ने शनिवार को विभागीय बैठक में चारधाम यात्रा के सुचारू और निर्बाध रूप से चलने के लिए समय रहते सभी तैयारियां पूरी करने के निर्देश दिए हैं। वाम दलों के बाद अब लोक जनशक्ति पार्टी ने भी बिजली दरों में वृद्धि के विरुद्ध आंदोलन की घोषणा की है। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने कहा कि बिहार में बिजली दर में अप्रत्याशित वृद्धि हुई है। चिराग ने कहा कि सरकार का यह फैसला परिवार के घरेलू बजट को सीधे तौर पर प्रभावित कर रहा है। कल कारखानों और कृषि क्षेत्र में भी बाधा उत्पन्न हो रही है। उन्होंने कहा कि अन्य प्रदेशों में प्रति यूनिट बिजली दरों की तुलना अगर बिहार से की जाए तो यह किसी राज्य के अधिकतम दर से भी ज्यादा है।
केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन वित्त वर्ष 2023-24 का केंद्रीय बजट 1 फरवरी को लोकसभा में पेश करेंगे। वित्त मंत्रालय के मुताबिक इस साल का बजट पूरी तरह पेपरलेस होगा। दरअसल पारंपरिक तौर पर अब तक कागजों पर पेश किया जाने वाला बजट इस बार पूरी तरह डिजिटल फॉर्मेट में पेश किया जाएगा। वित्त मंत्री के भाषण और बजट 2023-24 की प्रत्येक जानकारी यूनियन बजट मोबाइल ऐप पर उपलब्ध होगी, जो एंड्रॉइड और एप्पल के सभी वर्जन पर काम करेगा। बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम और राज्यसभा सांसद सुशील मोदी ने जदयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा के समर्थन में खुलकर उतर आए हैं। सुशील मोदी ने कहा कि लालू यादव और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बीच क्या सीक्रेट डील हुई, आखिर दोनों दलों के बीच हुए उस समझौते को जानने का पूरा हक बिहार की जनता को है। उपेंद्र कुशवाहा ने जो मुद्दे उठाए हैं उसे टालने के बजाय नीतीश कुमार को उनका जवाब देना चाहिए। माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विटर पर एक फरवरी से निलंबित खातों की बहाली के लिए अपील कर सकेंगे। ट्विटर की नई नीति के तहत सभी उपभोक्ता को यह विकल्प मिलेगा। ट्विटर के मुताबिक खाते केवल गंभीर मामलों और नियमों के बार बार उल्लंघन पर निलंबित किए जा सकेंगे। नए मानदंडों के आधार पर ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की दोबारा बहाली भी की जाएगी। दरअसल माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विटर में एलन मस्क का कार्यकाल शुरू होने के बाद कई बड़े बदलाव हुए हैं। इन्हीं में एक बदलाव उपभोक्ताओं को खाता निलंबन के खिलाफ अपील का विकल्प देना भी है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने 1 से 11 फरवरी तक होने वाली इंटर की वार्षिक परीक्षा 14 से 22 फरवरी तक होने वाली मैट्रिक वार्षिक परीक्षा से संबंधित गाइडलाइन जारी कर दिया है। समिति ने सभी परीक्षार्थियों को निर्देश दिया है कि वे परीक्षा केंद्र पर चप्पल पहनकर ही आए, जूता मोजा पहनकर परीक्षा केंद्र आने वाले कैंडिडेट को अंदर जाने की इजाजत नहीं दी जाएगी। ऐसा निर्णय बिहार बोर्ड ने कदाचार मुक्त परीक्षा के लिए लिया है। परीक्षा में शामिल होने वाले परीक्षार्थियों को परीक्षा शुरू होने से दस मिनट पहले तक प्रवेश दिया जाएगा। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने शनिवार को कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी पर हमला बोला है। डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा कि अगर मेरी सोच में कोई कमी है तो इस संबंध में मैं अपने देश की फौज इंटेलिजेंस से बात करूंगा। उन्होंने बिना काम लिए राहुल गांधी पर कटाक्ष करते हुए कहा कि चीनी एम्बेसडर को बुलाकर मैं अपनी खबर के लिए नहीं पूछता हूं। आपको बता दूं कि विदेश मंत्री जयशंकर पुणे के एक कार्यक्रम में शिरकत करने पहुंचे थे। ईरान की धरती बीती रात तेज भूकंप से कांप गई। रिक्टर स्केल पर इस भूकंप की तीव्रता 5.9 मापी गई है। भूकंप की वजह से सात लोगों की मौत हो गई है। इसके अलावा 440 लोग घायल हो गए हैं। राहत बचाव कार्य जारी है। घायलों को हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। अफरा तफरी का माहौल है। हालांकि प्रशासन ने लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की है। बता दें कि उत्तर पश्चिम ईरान में टर्की ईरान बॉर्डर के पास पश्चिमी अजरबैजान प्रांत में भूकंप के झटके लगे हैं। खोए शहर भूकंप में सबसे ज्यादा प्रभावित है। एशिया के सबसे बड़े रईस भारतीय उद्योगपति गौतम अदानी को नए साल में ताबड़तोड़ झटका लगा है। ब्लूमबर्ग बिलेनियर इंडेक्स में तीसरे स्थान से लुढ़क कर सातवें स्थान पर आ गए हैं। वहीं इस साल दौलत गंवाने वालों की लिस्ट में टॉप पर पहुंच गए अडानी। अडानी के नेटवर्थ में आई इस कमी के पीछे उनकी कंपनियों के शेयरों में भारी गिरावट है। इस साल, इस साल अब तक उन्होंने करीब दो लाख सत्ताईस हजार तीन सौ पचासी करोड़ रुपए गंवा चुके हैं। राष्ट्रपति भवन में मौजूद मुगल गार्डन को देखने के लिए हजारों की संख्या में लोग यहां पहुंचते हैं, लेकिन मुगल गार्डन अब अमृत उद्यान के नाम से जाना जाएगा। बताया जा रहा है कि मुगल गार्डन का नाम अमृत महोत्सव के तहत बदला गया है। इसी के साथ मुगल गार्डन का नाम बदलने पर विपक्ष ने सरकार को कड़ी नसीहत दे डाली है और कहा है कि सरकार नाम बदलने के बजाय नौकरियां पैदा करने और महंगाई को नियंत्रित करने पर ध्यान केंद्रित करे।
पीएम नरेंद्र मोदी ने शनिवार को दिल्ली के करियप्पा ग्राउंड में एनसीसी रैली में भाग लिया और राष्ट्रीय कैडेट कोर के 75 साल पूरे होने के अवसर पर एक स्पेशल डे कवर और पचहत्तर रुपए मूल्य का एक स्मारक सिक्का जारी किया। प्रधानमंत्री मोदी ने एनसीसी की रैली में कहा कि भारत का समय आ गया है, आज पूरी दुनिया हमारे देश की ओर देख रही है और इसका सबसे बड़ा कारण भारत के युवा है। पीएम पीएम मोदी ने उन लोगों के योगदान की सराहना की जिन्होंने पिछले पचहत्तर वर्षों में एनसीसी का प्रतिनिधित्व किया है और इसका हिस्सा रहे। उन्होंने कहा कि देश को एनसीसी कैंडिडेटों के दृढ़ संकल्प और सेवा की भावना पर गर्व है। भारत सरकार विभिन्न रेल मार्गों पर वंदे भारत ट्रेनों के उपयोग पर काम कर रही है। एक भारतीय प्रशासनिक सेवा अधिकारी ने चौंका देने वाली ये तस्वीर शेयर की है। इंटरनेट पर वायरल हो रही ये तस्वीर सोशल मीडिया पर लोगों का ध्यान आकर्षित कर रही है। आईएएस अधिकारी अवनीश शरण द्वारा ट्वीट की गई तस्वीर में ट्रेन के फर्श पर पानी की खाली बोतलें, प्लास्टिक की थैलियां और कागज बिखरे हुए दिखाई दे रहे हैं। इसके साथ फोटो में एक झाड़ू के साथ खड़े कर्मचारी को दिखाया गया है, जो शायद फर्श से कचरा साफ करने के लिए तैयार है। तस्वीर को उन्होंने वी द पीपल कैप्शन दिया है। वंदे भारत फिलहाल भारत में आठ रूट पर चल रही है। प्रसिद्ध मुगल गार्डन सहित राष्ट्रपति भवन के छह उद्यानों का नाम बदलकर अमृत उद्यान करने के बाद पश्चिम बंगाल विधानसभा में विपक्ष के नेता शुभेंदु अधिकारी ने कहा कि मुगलों के नाम और प्रतीकों को उखाड़ कर फेंक दिया जाना चाहिए। शुभेंदु अधिकारी ही नहीं, बीजेपी के कई नेताओं ने मुगल गार्डन का नाम बदलकर अमृत उद्यान करने के फैसले को ऐतिहासिक करार देते हुए इसका स्वागत किया। उन्होंने कहा कि यह दिखता है कि भारत गुलामी की मानसिकता से बाहर निकल रहा है। भारतीय मूल के अमेरिकी सांसद श्री थानेदार ने शनिवार को भारत अमेरिका के बीच मजबूत संबंधों की वकालत की। उन्होंने कहा, भारत और अमेरिका के बीच संबंध उतने मजबूत नहीं है जितने की जरूरत है। हम दो सबसे बड़े लोकतंत्र है। भारत के पास एक बड़ी आर्थिक शक्ति है। भारत के पास अब जी बीस का नेतृत्व है। सड़सठ वर्षीय थानेदार मिशिगन के तेरहवें कांग्रेसनल जिले का प्रतिनिधित्व करते हैं, जिसमें मुख्य रूप से डेट्रॉयट और उसके उपनगर शामिल है। उन्होंने इस महीने में शुरुआत में अमेरिकी प्रतिनिधि सभा के सदस्य के रूप में शपथ ली थी। चमोली जिला प्रशासन ने शनिवार को कहा कि उत्तराखंड के जोशीमठ शहर में 20 जनवरी के बाद घरों का कोई नया नुकसान नहीं हुआ है। उन्होंने बताया कि आठ संरचनाओं में दरारें पाई गई हैं, जिनमें से एक सौ इक्यासी अत्यधिक जोखिम में थी। प्रशासन ने कहा कि हमारा सर्वेक्षण पूरा हो चुका है। चमोली जिला प्रशासन ने शनिवार को कहा कि उत्तराखंड के जोशीमठ शहर में 20 जनवरी के बाद घरों को कोई नया नुकसान नहीं हुआ है। उन्होंने बताया कि आठ संरचनाओं में दरारें पाई गई हैं, जिनमें से एक सौ इक्यासी अत्यधिक जोखिम में थी। प्रशासन ने कहा, हमारा सर्वेक्षण पूरा हो चुका है। चमोली के जिलाधिकारी हिमांशु खुराना ने कहा, हम आंकड़ों को मिलान कर रहे हैं, अगर कोई बदलाव है तो वे मामूली होंगे। विमेंस प्रीमियर लीग 2023 लीग का पहला सीजन होगा। ऐसे में सभी की यही चाहत होगी कि ऐतिहासिक बनाया जाए। भारतीय टीम की दो पूर्व महिला खिलाड़ियों को विमेंस में आईपीएल फ्रेंचाइजियां बड़ी जिम्मेदारी के लिए ऑफर कर रही है। भारतीय महिला टीम की पूर्व कप्तान मिताली राज को अहमदाबाद ने मेंटोर सलाहकार के तौर पर नियुक्त किया है। मिताली राज भारतीय महिला टीम की दूसरी सचिन तेंदुलकर के नाम से जानी जाती है। क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में खेलने का उनका लंबा अनुभव है, जिसका फायदा अहमदाबाद को मिलने वाला है। देश में इन दिनों आम बजट को लेकर चर्चाएं शुरू हो गई है। ताजा जानकारी के मुताबिक प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए इस बार भी भारी भरकम बजट रखा जाएगा। जानकारी के मुताबिक लगभग चालीस हजार करोड़ रुपए आवंटन होने की उम्मीद संबंधित अधिकारियों को है। आपको बता दें कि पिछले बजट में भी पीएम आवास योजना के लिए अड़तालीस हजार करोड़ का आवंटन किया गया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दो हजार चौबीस तक लगभग चौरासी लाख नए घर ग्रामीण इलाकों में बनाने का लक्ष्य रखा गया है।
उत्तर प्रदेश में एक अप्रैल से शराब महंगी होने जा रही है। उत्तर प्रदेश की कैबिनेट ने नई शराब नीति को मंजूरी दे दी है। यह शराब नीति वर्ष 2023-24 के लिए है, जिसका लक्ष्य पैंतालीस हजार करोड़ रुपए का राजस्व शराब के व्यापार से हासिल करने का है। इस नीति को प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अगुवाई में हुई कैबिनेट की बैठक में मंजूरी दे दी गई है। नई शराब नीति में प्रदेश सरकार ने विदेशी शराब, बियर, भांग और मॉडल शॉप के लाइसेंस पर फीस को बढ़ा दिया है। नई शराब नीति में इस पर दस फीसदी की बढ़ोतरी को मंजूरी दे दी गई है। भारत मौसम विज्ञान विभाग का कहना है कि उत्तर भारत में एक बार फिर मौसम करवट ले सकता है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली समेत उत्तर भारत के कई राज्यों में बारिश होने का पूर्वानुमान है। मौसम विज्ञान विभाग के एक अधिकारी के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान कई जगह हल्की बारिश हो सकती है। पश्चिम विक्षोभ के सक्रिय है, इस वजह से रविवार सुबह से बादल छाए रहेंगे। इस अवधि में न्यूनतम तापमान पाँच डिग्री सेल्सियस तक बढ़ सकता है। शाहरुख खान की फिल्म पठान चर्चा में बनी हुई है और लगातार बॉक्स ऑफिस पर बेहतरीन कलेक्शन कर रही है। फिल्मी फीवर के यूट्यूब चैनल को दिए गए इंटरव्यू में मनोज देसाई ने बताया है कि उन्होंने दो दिन में करीब छब्बीस हजार लोगों को फिल्म दिखाई है। अपने सिनेमाघर में उन्होंने दो दिन में छब्बीस शो लगाए हैं और एक हजार क्षमता की सीटिंग वाले थिएटर में सारे ही शो हाउसफुल गए हैं। पच्चीस जनवरी को और छब्बीस जनवरी को उन्होंने गेयटी गैलेक्सी और मराठा मंदिर सिनेमाघर में तेरह तेरह लगाए हैं। दोनों दोनों ही सिनेमाघर में करीब एक हजार लोगों के बैठने की क्षमता है। ऐसे में दो दिन में लगे छब्बीस शो के करीब छब्बीस हजार लोगों ने देखा, ऐसा बताया जा रहा है। देश का आम बजट पेश होने में महज चंद दिन ही बाकी है। ऐसे में कर्मचारियों की खुशी दोगुनी होने की चर्चा है। यानी इस बार बजट में टैक्स की लिमिट बढ़ाए जाने के साथ आठवां वेतन आयोग शुरू करने की सूचना है। हालांकि अभी तक सरकार की ओर से इसकी कोई आधिकारिक घोषणा नहीं हो पाई है, लेकिन सूत्रों का दावा है कि बजट 2023 में इसकी घोषणा हो सकता है। दरअसल अभी तक कर्मचारियों को सातवां वेतन आयोग के आधार पर सैलरी मिलती है। लगभग 2014 से सातवां वेतन आयोग चल रहा है। कर्मचारियों के लिए वेतन आयोग हर दस साल के बाद लागू किया जाता है। कर्मचारियों ने पहले यह अनुमान लगाया था कि साल दो हज़ार तेईस में आठवें वेतन आयोग की स्थापना की जाएगी। गुजरात में पंचायत सर्विस सिलेक्शन बोर्ड की आज परीक्षा आयोजित होने वाली थी, लेकिन ऐन वक्त पर पेपर लीक होने के कारण यह परीक्षा अब रद्द कर दी गई है। मिली जानकारी के मुताबिक गुजरात में आज लाखों छात्र रविवार उनतीस जनवरी 2023 को जूनियर क्लर्क भर्ती परीक्षा में शामिल होने के लिए परीक्षा केंद्रों पर पहुंचे थे, लेकिन पेपर लीक होने के बाद परीक्षा को रद्द करने का फैसला किया गया है। भारतीय शेयर बाजार ने दो हफ्ते की बढ़त के सिलसिले को तोड़ दिया। शेयर बाजार में 27 जनवरी को समाप्त हफ्ते में दो प्रतिशत से अधिक की गिरावट दर्ज की गई। हफ्ते की मजबूत शुरुआत के बाद एफआईआई द्वारा जारी बिकवाली के बीच बाजार में सेकेंड हाफ में मुनाफा वसूली देखने को मिली। निवेशक एक फरवरी को ब्याज दर पर यूएस एफओएमसी की बैठक और एक भारतीय यूनियन बजट से पहले घबराए हुए नजर आए। पिछले हफ्ते बीएसई सेंसेक्स एक हजार दो सौ नब्बे दशमलव आठ सात अंक या दो दशमलव एक दो प्रतिशत गिरकर उनहत्तर हजार तीन सौ तीस दशमलव नौ पर बंद हुआ। निफ्टी पचास हजार चार सौ तेईस दशमलव तीन अंक या दो दशमलव तीन चार प्रतिशत गिरकर सत्रह हजार छह सौ चार दशमलव तीन पांच के स्तर पर बंद हुआ। पिछले महीने के लिए सेंसेक्स और निफ्टी में क्रमशः दो दशमलव चार प्रतिशत और दो दशमलव सात प्रतिशत की गिरावट आई। सरकार खुले बाजार में बिक्री योजना के तहत एक फरवरी से बिक्री के लिए 25 लाख मीट्रिक टन गेहूं की पेशकश करने जा रही है। इसके लिए भारतीय खाद्य निगम के क्षेत्रीय कार्यालय द्वारा निविदाएं अपलोड की जाएंगी। गेहूं का स्टॉक खरीदने के इच्छुक खरीदार एफसीआई की ई नीलामी सेवा प्रदाता एम जंक्शन सर्विसेज लिमिटेड के साथ खुद को सूचीबद्ध कर सकते हैं और शेयरों के लिए बोली लगा सकते हैं। जो भी पार्टी अपना नाम दर्ज कराना चाहती है उसके लिए पैनल की प्रक्रिया बहत्तर घंटों के भीतर पूरी की जाएगी।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रविशंकर, अनवर करीम खान, मृत्युंजय कुमार, बाबूलाल मरांडी, अखिलेश यादव, महमूद अंसारी, नुन्नू गोलू कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, मोहम्मद नौशद राजा, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, मुगल गार्डन का नाम अमृत उद्यान में बदलाव होने पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।